नमस्कार, मैं हूँ रौनक पारेख और आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी राजस्थान का स्पेशल सेगमेंट खबर दिन भर में। खबर दिन भर में हम आपके लिए वो खबरें लेकर आते हैं जिनका सीधा सरोकार आपसे होता है। राजस्थान के पुष्कर में जूते चप्पल फेंकने का मामले के अंदर प्रदेश में सियासत शुरू हो गई है, जहां पर राजस्थान के खेल मंत्री अशोक चांदना सचिन पायलट पर तंज कस रहे हैं, तो उसके साथ में सचिन पायलट का चांदना को शाबाशी देते हुए का एक वीडियो वायरल हो रहा है। आखिर वो वीडियो क्या है, वो किस तरीके से वायरल हो रहा है, उसे जानने के लिए देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
इन दिनों जहां सचिन पायलट को उनके सारथी कृष्ण बनाने की मांग कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर राजस्थान के सबसे बड़े विश्वविद्यालय में राजस्थान यूनिवर्सिटी के नवनिर्वाचित अध्यक्ष निर्मल चौधरी उनके कितने बड़े फैन हैं, ये बात हमें आपको बताने की जरूरत नहीं है।
यूथ में हमारे सचिन पायलट को भगवान के रूप में पूजा जाता है।
ऐसे ही दीवानगी हमें एक बार फिर ट्विटर पर देखने को मिली, जहां निर्मल चौधरी ने सचिन पायलट के उस वीडियो को शेयर किया जिसमें वे अशोक चांदना की तारीफ करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
हमारा युवक, ये विधायक, इस विधायक ने लाठियां खाई अपने सर के ऊपर, और हम लोगों ने संकल्प लिया है कि किसान के साथ, चाहे किसी प्रदेश का किसान हो, हम लोग किसानों की लड़ाई लड़ते रहेंगे। मैं आप लोगों से आग्रह करना चाहता हूं, हम किसी से डरने वाले नहीं।
बता दें कि जूते उछाले जाने की घटना के बाद सचिन पायलट के चांदना को शाबाशी देते हुए के वीडियो काफी ज्यादा चर्चाओं में है। जैसे जैसे कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, वैसे वैसे सचिन पायलट को सीएम बनाने की पटकथा में अपना किरदार निभाने वालों के नाम भी बाहर आते जा रहे हैं। अब देखना होगा कि पटकथा लिखने वाले लेखक की इच्छा पूरी होती है या नहीं। पंजाब केसरी से रौनक पारेख और हरिनाम सिंह की रिपोर्ट।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के राजस्थान दौरे के बाद एक बात तो साफ हो चुकी है कि प्रदेश में गुटबाजी की जो चिंता आलाकमान के मन में थी वो अब जग जाहिर हो चुकी है। शाह दौरे से पहले सतीश पूनिया, गजेंद्र सिंह शेखावत और कैलाश चौधरी की तिकड़ी की राजनीतिक यात्रा निकलनी थी, लेकिन अमित शाह के दौरे के चलते उसे कैंसिल कर दिया गया। लेकिन पहले रद्द की गई यात्रा को अकेले ही करने से इसे पार्टी नेताओं में दरार बढ़ने से जोड़कर देखा जा रहा है। उनकी इस यात्रा में गजेंद्र सिंह शेखावत और कैलाश चौधरी के अलावा नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया के साथ में प्रभारी अरुण सिंह ने भी कार्यक्रम से दूरी बनाकर रखी थी। इस गुटबाजी को राजस्थान बीजेपी में सीएम फेस के लिए चल रही खींचतान का नतीजा माना जा रहा है।
राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने राजस्थान में 2021 के छह प्रशिक्षु आईएएस अधिकारियों से मुलाकात की। राजस्थान में प्रशिक्षु अधिकारियों सोमनाथ, गौरव बुडानिया, जुईकर प्रतीक चंद्रशेखर, रवि कुमार, रिया डाबी और सनलुखे गौरव रविंद्र को शुभकामनाएँ देते हुए जनहित को सर्वोच्च प्राथमिकता देने हेतु अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने को कहा। साथ ही हरिश्चंद्र माथुर, राजस्थान राज्य लोक प्रशासन संस्थान के महानिदेशक सुधांश पंत ने राज्यपाल मिश्र को इन अधिकारियों के प्रशिक्षण कार्यों की जानकारी भी दी। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत नागौर जिले के दौरे पर रहे, जहां पर उन्होंने कई जगहों पर ग्रामीण ओलंपिक खेल का उद्घाटन किया। लेकिन दूसरी ओर डीडवाना में चल रहे राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक में खिलाड़ियों के लिए भोजन के बद इंतजामी देखने को मिली। डीडवाना के राजकीय बांगड़ उच्च माध्यमिक विद्यालय में खिलाड़ियों को पंचायत समिति डीडवाना की ओर से खाने के जो पैकेट दिए गए वो एक दिन पुराने थे और बासी थे, जिसमें से बदबू आ रही थी और खाने में सब्जी और पूड़ी पर फफूंद जमी हुई बताई जा रही है। इस दौरान कणवाई गांव से खेलने वाली हॉकी टीम के खिलाड़ियों ने बासी खाने पर रोष जताते हुए खाने का बहिष्कार किया।
और यहाँ ब्लॉक स्तर पर हमारे मैच चल रहे हैं, जहाँ पे कल का बचा हुआ खाना हमें दिया गया, जिसमें जो बासी खाना है और सेवाल और फफूंद उसमें जमी हुई है। ना तो उसमें कुछ सब्जी अच्छी है, सब्जी भी कल वाली, पूड़ी भी कल वाली और मिठाई जो है वो बासी हमें दी गई यहाँ पे।
हम थाणु टीम से आए हैं। जो कल हमें खाना मिला था ना, वही खाना आज पैक होके आया है। इस खाने में सब्जी में फफूंद आ रही है और पूड़ी कल वाली है। ये खाना अच्छा नहीं है। आज हमने हमारे पैसे से खाना मंगवाया है और टीम को खाना खिलाया है।
अभी मैंने खाना देखा था, बच्चे खा रहे हैं, उस खानों में बदबू आ रही थी और अच्छा खाना नहीं है। अगर गुणवत्तापूर्वक खाना नहीं दे सकते तो बच्चों को ओलंपिक खेल का क्या प्रोत्साहन मिलेगा, वो आगे कैसे खेलेंगे? खाना तो अच्छा मिलना चाहिए बच्चों को।
झुंझुनू जिला पुलिस अधीक्षक मृदुल कच्छावा को सिंघम यूं ही नहीं कहा जाता, वो जो वादा करते हैं उसे पूरा भी करते हैं। पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष राकेश झाझड़िया हत्याकांड मामले में मृदुल कच्छावा ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। इसके साथ ही जिला पुलिस अधीक्षक ने अपने इरादे भी जता दिए हैं कि अपराधी कहीं भी छुपे हो, वह पुलिस की गिरफ्त से ज्यादा दूर नहीं है। आपको बता दें कि जिला पुलिस अधीक्षक मृदुल कच्छावा ने इस मामले को चुनौती के रूप में लिया और टीमों का गठन कर आरोपियों की पकड़ शुरू की, जिसमें पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
हाल ही में थाना बगड़ इलाके में हुए घटनाक्रम के संदर्भ में, जिसमें कि पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष राकेश झाझड़िया की कुछ लोगों द्वारा हत्या की गई थी, उस संबंध में अंतर्गत धारा 302 एक प्रकरण बगड़ थाने में दर्ज किया गया था। उसी क्रम में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक झुंझुनू के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया था। उस टीम को आंशिक सफलता कल देर रात्रि मिली है।
राजस्थान में बदमाशों को ना पकड़ने को लेकर की राजस्थान पुलिस की किरकिरी होती हुई कई बार देखी गई है, लेकिन हाल ही में जारी हुए एनसीआरबी के आंकड़े भी राजस्थान पुलिस की छवि को धूमिल कर रहे हैं। ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं कि जहां दुष्कर्म मामले में राजस्थान नंबर वन है, तो वहीं पर अवैध हथियारों की तस्करी के मामले में भी राजस्थान टॉप तीन में आता है। बदमाश वर्चस्व, डकैती, लूट और डराने धमकाने के लिए अंधाधुंध फायरिंग भी करते हैं, जिससे हर साल कई लोगों की जान चली जाती है। पुलिस हर साल अवैध हथियार बरामद कर तस्करों को गिरफ्तार तो करते हैं, लेकिन खपाने वालों तक नहीं पहुंच पाती। राजस्थान पुलिस ने इस साल जनवरी में अगस्त 2022 तक 4218 आर्म्स एक्ट में प्रकरण दर्ज कर चार हज़ार चार सौ उनासी लोगों को गिरफ्तार किया था। एनसीआरबी के आंकड़ों के मुताबिक वर्ष 2021 में राजस्थान में अवैध हथियार के 6,790 मामले दर्ज किए गए। राजस्थान में बंदूक की नोक पर होती लूट और हत्याएं इसके गवाह हैं। राजस्थान में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हो सकता है। जो दौर शुरू होगा वो सितंबर के रिकॉर्ड को भी तोड़ सकता है। बता दें कि पिछले 48 घंटे में प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में बारिश हुई, जिससे तापमान में 5 डिग्री सेल्सियस तक गिरावट देखने को मिली और साथ में लोगों को तेज गर्मी और उमस से राहत मिली। बारिश का यह दौर 15 सितंबर या उसके बाद तक जारी रह सकता है। वैसे तो राजस्थान में मानसून की विदाई 15 सितंबर के बाद होती है, लेकिन उसके बाद भी यह सक्रिय रह सकता है। वहीं मौसम विभाग की रिपोर्ट देखें तो पिछले 24 घंटे में दक्षिणी राजस्थान के बांसवाड़ा, डूंगरपुर के अलावा पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर, जालोर, बीकानेर और बाड़मेर जिले के कई इलाकों में बरसात हुई। सबसे ज़्यादा बारिश जोधपुर की बालेसर में 44 मिलीमीटर दर्ज हुई। चलते चलते नजर डालते हैं 14 सितंबर की बड़ी अपडेट को लेकर के, तो आपको बता दें कि प्रदेश के मुख्यमंत्री उदयपुर के दौरे पर रहेंगे, जहां पर वे ग्रामीण ओलंपिक खेलों का शुभारंभ करेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए पंजाब केसरी टीवी के साथ में। नमस्कार।